नमस्कार साथियों, आज हम लोग आगामी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न हिंदी साहित्य और काव्य शास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर की टेस्ट सीरीज लेकर के आए हैं, जो काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है। वीडियो के बीच में एक प्रश्न है जिसका उत्तर आपको कमेंट करके बताना है और उसका सही उत्तर अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, इसलिए वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो फिर चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज का पहला प्रश्न कौन सा है। और पहला प्रश्न इस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन सा देश विभाजन को लेकर लिखा गया उपन्यास है? पहला ऑप्शन है ए अमृता अमृत और विष, दूसरा ऑप्शन है बी नंबर में झूठा सच, सी नंबर ऑप्शन है अपने अपने अजनबी, डी नंबर ऑप्शन में है अंतराल। इसमें से चार सही जवाब जो है वो ऑप्शन नंबर बी झूठा सच इसका सही उत्तर है। चलिए दूसरा देखते हैं, निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे न हिय को शूल। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा छंद है? मतलब नीचे चार ऑप्शन है, जैसे ए में है और सोरठा, बी में दोहा, सी में रोला, डी में हरिगीतिका। इसमें से कौन सा छंद है वो आपको बताना है और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, उपरोक्त पंक्ति में दोहा है, दोहा छंद है। तीन नंबर प्रश्न है, सिद्धांतपंचमात्रा के रचनाकार कौन है? मतलब सिद्धांतपंचमात्रा जो पुस्तक है उसके लेखक का नाम यहाँ पर बताना है। तो ऑप्शन है A Vishnu Swami, B Acharya Vallabh, C Raghavanand या फिर डी रामानुज। इन चारों में से कौन सिद्धांतपंचमात्रा के रचनाकार हैं? तो वो रचनाकार हैं राघवानंद, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। प्रश्न संख्या जो है चार वो इस प्रकार है, अब अली अब अली रही गुलाब में अपत कटीली डार में कौन सा अलंकार है? मतलब ये जो पंक्ति दी गई है अब अली रही गुलाब में अपत कटीली डार में कौन सा अलंकार है? ऑप्शन है ए उपमा, बी उत्प्रेक्षा, सी अन्योक्ति या फिर डी अतिशयोक्ति। तो सही जवाब जो है वो सी अन्योक्ति है उपरोक्त पंक्ति में। पांच नंबर प्रश्न इस प्रकार से है, सियाराम शरण गुप्त का प्रथम काव्य कौन है? मतलब जो लेखक हैं अपने सियाराम शरण गुप्त, उन्होंने सबसे पहला जो काव्य लिखा था उसका नाम बताना है। तो ऑप्शन है A Maurya Vijay, B Anath, C Durvadal या फिर डी आद्रा। इन चारों में से कौन सा है वो बताना है। तो मौर्य विजय सियाराम शरण गुप्त का प्रथम काव्य है। छह नंबर प्रश्न में है, मैं तो सरल भाषा के लेखक को सबसे बड़ा लेखक मानता हूँ, कथन किसका है? उपरोक्त उक्ति किन लेखक के द्वारा कही गई है, वही आपका सही जवाब होगा। ऑप्शन है A Bharatendu, B MP Dwivedi, C Shukla या फिर डी बालमुकुंद गुप्त। तो इसका सही जवाब है एमपी द्विवेदी ने उपरोक्त कथन को कहा है।
सात नंबर प्रश्न देखते हैं। ये जो प्रश्न है, उपन्यास को संसारी वार्ता किसने कहा है? मतलब संसारी वार्ता किस लेखक या कवि ने उपन्यास को कहा है, ये कथन बताना है किसका है। ए है भारतेंदु, बी है लाला भगवान दीन, सी है श्री राम निवास दास या फिर डी राधा कृष्ण दास। और इसका सही जवाब श्री राम निवास दास उपन्यास को संसारी वार्ता कहा था। दोस्तों ये जो प्रश्न है ये कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं और बार बार पूछे जाते हैं, तो इनको अच्छे से तैयार करें। आठ नंबर प्रश्न है, संस्कृत वृत्तों छंदों में लिखा गया काव्य संग्रह है। A Priya Pravas, B Vishnu Priya, C Jai Bharat या फिर डी आत्मोत्सर्ग। संस्कृत वृत्तों छंदों में लिखा गया काव्य संग्रह कौन सा है, नीचे नाम है वो बताना है। तो ऑप्शन है प्रिय प्रवास संस्कृत वृत्तों और छंदों में लिखा गया है। नौ नंबर प्रश्न जो है, सरस्वती पत्रिका के सभा द्वारा गठित संपादक मंडल में कौन नहीं है? मतलब सरस्वती पत्रिका के लिए जो सभा द्वारा गठित संपादक मंडल है उसमें से नीचे दिए गए नामों में से कौन उसमें शामिल नहीं है, यही बताना है। प्रश्न है A Shyam Sundar Das, B Kartik Prasad, C Radha Krishna Das, D Shri Ram Niwas Das. और इसका सही जवाब है डी श्री राम निवास दास। दोस्तों Bihar police, UP police, Ssc GD, Delhi police constable, बल्कि कहें तो सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसकी तैयारी अच्छे से करें। दस नंबर प्रश्न है, इतिहास द्वारा लिखो गीत काव्य किसका है? ऑप्शन है Ravindra Bhramar, A B Ramanath Awasthi, C Nachiketa या फिर डी रमेश रंजक। तो कौन इसके लेखक हैं ये बताना है और इसका सही जवाब है रमेश रंजक इसके गीता काव्य के लेखक हैं। ग्यारह नंबर में, लोहे का स्वाद लोहार से मत पूछो, उस लोहे से पूछो जिसके मुंह में लगाम है। धूमिल की इन पंक्तियों में लोहार प्रतीक क्या है? ये जो पंक्ति है इसमें धूमिल कहना क्या चाहते हैं वही आपको बताना है। ऑप्शन ए शोषक, बी शोषित, सी शोषण की पीड़ा या फिर डी निम्रता निर्माता। यही इसी प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट करना है साथियों, और जल्दी से फटाफट कमेंट। और इसका जवाब सही उत्तर जानने के लिए अगली वीडियो को देखें जिसमें मैं इसका सही जवाब दूंगा। बारह नंबर प्रश्न है, बंदर सभा बंदर सभा किस शैली में लिखा काव्य है? ऑप्शन है ए स्यापा, बी प्यार, सी पैरोडी या फिर डी गाली। मतलब किस शैली में लिखा गया है उसका जवाब बताना है। तो ये लिखा गया है ऑप्शन नंबर सी पैरोडी शैली में यह काव्य लिखा गया है। तेरह नंबर प्रश्न है, प्रिय प्रवास की विशेषता नहीं है। मतलब प्रिय प्रवास जो पुस्तिका है उसमें कौन नीचे दिए गए विशेषताओं में से कौन सी विशेषता प्रिय प्रवास का अंग नहीं है? अ संस्कृत के वर्णवृत्त, बी कोमलकांत पदवावली, सी खंड काव्य या फिर डी भाव व्यंजनात्मक। इनमें से कौन सा ऐसा है वही बताना है। तो ऑप्शन सौ खंड काव्य प्रिय प्रवास की विशेषता नहीं है। चौदह नंबर प्रश्न जो है वो इस प्रकार है, धरती हिलकर नींद भगा दे, वज्रनाद से व्योम जगा दे, देव और कुछ लाल लगा देश पंक्तियों के रचयिता है। मतलब उपरोक्त पंक्ति जो है उसके लेखक का नाम बताना है। ऑप्शन है अ शंकर, ब मैथिली शरण गुप्त, सौ राम नरेश त्रिपाठी या फिर डी हरि औध। इसका सही जवाब है बी मैथिली शरण गुप्त ने उपरोक्त पंक्ति को लिखा है या रचना की है। चौदह नंबर प्रश्न, हरिऔध कृत प्रिय प्रभास में सगों की संख्या है। मतलब हरिऔध कृत प्रिय प्रभास जो पुस्तक है उसमें टोटल पदों की संख्या के बारे में पूछा गया है। तो ऑप्शन है अ सत्रह, ब पंद्रह, सौ अठारह या फिर दो इक्कीस। प्रश्नों के उत्तर जानने पे आप कमेंट कर सकते हैं, तो फटाफट से कमेंट करें। और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर अ, प्रिय प्रभास में कुल सत्रह पदों की संख्या है। धन्यवाद।